T20 world cup की। जी हां, बड़ा उलटफेर हुआ है। सुपर एट में एक तो अफगानिस्तान का जाना, उसके बाद फिर अफगानिस्तान का ऑस्ट्रेलिया को हरा देना, यह बता रहा है कि ये टी ट्वेंटी है और इसमें कोई भी बादशाह अपने आप में बने, लेकिन बादशाह तो उसी की मानी जाएगी जो जीतेगा, मेहनत करेगा, संघर्ष करेगा। और ये अफगानिस्तान ने कर दिखाया, हिस्ट्री रच दी है। जी हां, इतिहास रचा है अफगानिस्तान ने। ऑस्ट्रेलिया जैसे इतनी बड़ी टीम, कमिंस जैसा कप्तान जिसने फिफ्टी, फिफ्टी ओवर्स के फॉर्मेट वाला ओडीआई वर्ल्ड कप अपने नाम किया, इंडिया जैसी टीम को हराकर वो टी ट्वेंटी के एक मैच में अफगानिस्तान के सामने कहीं टिक नहीं पाया। जी हां, बड़ी जानकारी के साथ आपको बता दें, और जिसने मैच देखा उनको बल्लेबाजी याद होगी, गेंदबाजी भी याद होगी। T20 world cup में अफगानिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को बड़े अंतर से हराया। सबसे बड़ा उलटफेर यही माना जाएगा। केंसिंगटन के मैदान पर खेले गए सुपर एट के मुकाबले में अफगानिस्तान ने कमाल कर दिखाया। ऑस्ट्रेलिया को इक्कीस रनों से मात दी है। ऑस्ट्रेलिया ने पहले गेंदबाजी का फैसला किया था और अफगानिस्तान ने फिर बल्लेबाजी की। एक सौ अड़तालीस रन पर रोक दिया ऑस्ट्रेलिया ने। हालांकि ऑस्ट्रेलिया के जो गेंदबाज है शुरुआत में तो लचर दिखाई दी, लेकिन बाद में तारीफ भी करनी होगी, बहुत कम स्कोर पर अफगानिस्तान को रोका, लेकिन बल्लेबाज तो कहीं भी अपने आप को साबित ही नहीं कर पाए। बल्लेबाज ऐसा लग रहा था कि किसी ट्रेनिंग पीरियड में हो। ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाज तो लग ही नहीं रहे थे। अगर मैक्सवेल को आप छोड़ दें, उसके बाद बाकी बल्लेबाजों की बैटिंग, उनका स्कोर कार्ड देख लें आप, तो आप हैरान होंगे कि ये ऑस्ट्रेलिया के ही बल्लेबाज हैं क्या। ऑस्ट्रेलिया टीम ने छोटा टारगेट भी चेज नहीं किया, जबकि ये मैदान वो मैदान नहीं है जो यूएसए में था। एक सौ सत्ताईस रन ही ऑस्ट्रेलिया की टीम बना पाई। और वहीं नवीन उल हक, जिन्होंने अपने हक में और टीम के हक में बड़ी अच्छी गेंदबाजी की है, और साथ ही गुलबदीन नईब इस जीत के हीरो माने गए हैं। गुल नदीम ने भी चार ओवर में चार विकेट लिए और बीस रन दिए हैं। और नवीन ने अपने चार ओवर्स में तीन ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों को, अच्छे खासे बल्लेबाजों को आउट किया था। अफगानिस्तान ने क्रिकेट के किसी भी फॉर्मेट में पहली बार ऑस्ट्रेलिया को हराया। ऑस्ट्रेलिया की इस हार के साथ ही भारत को अब सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए सिर्फ ऑस्ट्रेलिया को हराना होगा। उसके बाद की मैच तो जीत ही जाएगी टीम इंडिया, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की मुश्किलें बढ़ जाएगी अगर टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को चित कर दिया। अफगानिस्तान की फिर बल्ले बल्ले।